इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे दें, विपक्षी गठबंधन Indian National Developmental Inclusive Alliance यानी इंडिया की चौथी बैठक शुरू हो चुकी है। दिल्ली के अशोका होटल में ये बैठक चल रही है। तमाम नेताओं का जो पहुँचने का सिलसिला था वो अब लगभग समाप्त हो चुका है और बैठक की शुरुआत हो चुकी है। देखिए, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी इस बैठक में मौजूद हैं। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Lalu प्रसाद यादव हैं, बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार हैं, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष व वायनाड के सांसद राहुल गांधी हैं, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हैं, इनके अलावा तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं अखिलेश यादव सहित तमाम विपक्षी नेताओं का जो सिलसिला था पहुँचने का वो लगातार जारी रहा और अब तमाम नेता जो हैं वो मीटिंग हॉल में पहुँच चुके हैं और बैठक शुरू हो चुकी है। तस्वीर चाहेंगे आपको दिखाना, ये दिल्ली की तस्वीर है। विपक्षी गठबंधन की जो चौथी बैठक है देश की राजधानी दिल्ली में हो रही है और सबसे बड़ी बात कि दिल्ली को लेकर ही ये, ये बहुत बड़ी रणनीति बन रही है। लोकसभा चुनाव के लिहाज से लगातार बैठकें चली और अब जो है वो ये अंतिम दौर है बैठकों का, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि आपको तय करना होगा, समय नजदीक आ गए हैं और सामने मुकाबले के लिए इंडिया अलायंस तैयार है, माफी चाहता हूं एनडीए अलायंस, जिसका नेतृत्व तो नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। तो विपक्ष की तमाम पार्टियों के नेताओं को यह तय करना होगा कि विपक्षी गठबंधन आईएनडीआईए का नेता कौन होगा, किसके नेतृत्व में 2024 में लोकसभा का चुनाव लड़ा जाएगा। हम आपको जो तस्वीर दिखा रहे हैं, इस तस्वीर में आप देख सकते हैं आपको सोनिया गांधी भी नजर आ रही होंगी, राहुल गांधी नजर आ रहे होंगे, Nitish कुमार बिहार के मुख्यमंत्री हैं, जिनकी पार्टी जनता दल यूनाइटेड ने ये मांग की कि जेडीयू के ओर से मांग की गई कि संयोजक बनाया जाए और Nitish कुमार को लेकर भी इस बात को लेकर हमेशा से चर्चा होती रही है कि Nitish कुमार एक अच्छे पीएम मटेरियल हैं। और ये तस्वीर आपके सामने हम दिखा रहे हैं, यह अशोका होटल में बन रहे रणनीति की तस्वीर है, अशोका होटल में चल रहे बैठक की ये तस्वीर है और ये तस्वीर बता रही है कि 2024 में इतिहास बदलने के लिए तमाम नेताओं की जुटान जो है वो हो गई है। सीताराम येचुरी भी नजर आ रहे हैं, इनके अलावा ममता बनर्जी जो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं वो भी नजर आ रही है। तमाम नेता जो हैं वो आम आदमी पार्टी की ओर से भी अगर आप देखें तो नेताओं का जो है वो पहुँचने का सिलसिला जारी रहा और तमाम नेता जो है वो पहुँचे भी हैं। उद्धव ठाकरे भी इस बैठक में पहुँचे हुए हैं। यानी आप बात कर लें कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश, झारखंड और दिल्ली के अलावा पंजाब से लेकर आप दूसरी ओर बात करें मुंबई, महाराष्ट्र तक के नेता जो है इस बैठक में मौजूद हैं। 28 अलग अलग दल और ये रणनीति की कैसे 2024 में नरेंद्र मोदी सरकार को सत्ता से बेदखल करना है। बैठक इस वक्त अशोका होटल में चल रही है। तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। आप टुडे Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।